या देवी सर्वभूतेषु शक्ति रूपेण संस्थिता नमस्तस्यै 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 नमो नमः। दर्शकों, बहुत बहुत शुभकामनाएं आपको। आज दूसरा यहाँ पर नवरात्रा है, माँ ब्रह्मचारिणी की पूजा अर्चना की जाती है आज के दिन बड़े ही विधि विधान के साथ। आज हम बात करेंगे माता ब्रह्मचारिणी के बारे में कि आखिर उनकी पूजा की क्या विधि है, किस तरह से माता रानी को प्रसन्न किया जाए और माता रानी की पूजा पाठ किस तरह से की जाए। मेरे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं जाने माने ज्योतिष आचार्य राज मिश्रा जी। महाराज जी, बहुत बहुत स्वागत है आपका।
धन्यवाद।
तो बिल्कुल दर्शकों, आज के अपने इस पावन पर्व पर हम बात करेंगे माता ब्रह्मचारिणी के बारे में कि आखिर माता ब्रह्मचारिणी की पूजा किस तरह से की जाए। महाराज जी, सबसे पहले मैं चाहूंगी इस कार्यक्रम की शुरुआत के साथ ही आप दर्शकों को बताएं कि माता ब्रह्मचारिणी की पूजा किस विधि के साथ की जाए।
जी, माँ ब्रह्मचारिणी वो देवी है जिनको ब्रह्मा जी के कमंडल से जिनकी उत्पत्ति मानी जाती है। माँ ब्रह्मचारिणी वो देवी हैं जिनका कहा जाता है कि माता आदिशक्ति, माता पार्वती का वो स्वरूप है जिन्होंने शिव जी को प्राप्त करने के लिए तप किया और ऋषि मुनियों को भी ये कहना पड़ा, सप्त ऋषियों को भी ये कहना पड़ा कि अस तप काहू न कीन भवानी और भये अनेक धीर मुनि ज्ञानी। इस संसार में, इस ब्रह्मांड में बहुत सारे ऋषि मुनि हुए, बहुत सारे तपस्वी हुए, लेकिन आपकी तरह किसी ने इस संसार के अंतर्गत तप नहीं किया। और माता ब्रह्मचारिणी के लिए श्री रामचरितमानस में बहुत सुंदर कहा जाता है कि संबत सहस मूल फल खाए और साग खाई सत बरस गंवाए। संबत सहस्त्र मतलब एक हजार, सहस्त्र को जो है वो सौ वर्ष शत को कहा जाता है और एक हजार वर्ष को सहस्त्र कहा जाता है। एक हजार वर्ष तक सिर्फ संबत सहस्त्र मूल फल खाए, फल इत्यादि खा करके बिताया और सौ वर्ष तक तो फल भी छोड़ दिया और सिर्फ पत्ते इत्यादि का भोजन करके और शिव जी को प्राप्त करने के लिए तप किया। आज हम सभी लोग इस जीवन में सोचते हैं कि हम जीवन में कुछ प्राप्त करना चाहें और दो दिन जाएं भक्ति करें और उससे हमें सब कुछ प्राप्त हो जाए। ये पॉसिबल नहीं होता है। ये इन आदि शक्ति से सीखने की आवश्यकता है कि यदि आपको जीवन में अपने भाग्य को बदलना है, अपने जीवन के अंतर्गत कुछ प्राप्त करना है, तो ऐसे परिस्थिति में आपकी श्रद्धा, आपका तप गहन होना चाहिए, आपके मन के अंदर स्थिरता होनी चाहिए। तो इन देवी की आराधना से किसी भी साधक को मानसिक शांति प्राप्त होती है और जो आपकी इच्छाएं हैं वो निश्चित रूप से पूर्ण होती हैं। जिनके जीवन में बहुत उथल-पुथल चल रहा होता है या जिनको बहुत मानसिक अशांति प्राप्त हो रही होती है या जिनको बहुत डिप्रेशन हो रहा होता है, इनकी आराधना उनके लिए बहुत बेहतरीन होती है। आज इस संसार में जो सबसे अधिक प्रॉब्लम है वो क्यों है? सबसे अधिक प्रॉब्लम का कारण है कि लोग एक दूसरे की बातों को सुनना और समझना ही नहीं चाहते हैं। एक ही परिवार में चार सदस्य हैं, और चारों की विचारधाराएं अलग हैं। अनावश्यक रूप से गृह कलेश आपको देखने को मिलता है। किसी का कोई पर्सनल बैर नहीं है, दुश्मनी नहीं है, लेकिन एक दूसरे की बातें ही अच्छी नहीं लगती हैं। तो जब इन आदि शक्ति की आराधना कोई भी भक्त श्रद्धा से करता है तो निश्चित रूप से उसके मन के जो विकार हैं वो नष्ट होते हैं और दूसरों के मन में भी जो आपके प्रति विकार होते हैं वो नष्ट हो जाते हैं। शास्त्र कहता है ब्रह्मचर्य युक्तम शीलम यस्याः स्याः ब्रह्मचारिणी। जो देवी ब्रह्मचर्य से युक्त है उन देवी का नाम है ब्रह्मचारिणी। इनके पूजन की विधि बड़ी सिंपल है और बहुत सरल तरीके की विधि है जिससे हम देवी की पूजा कर सकते हैं। हमने अपने पिछले कुछ कार्यक्रमों के अंतर्गत पूजा के विधान आपको बताए हैं। इन देवी के पूजन में भी बड़ा सिंपल तरीका चाहिए होता है। यहाँ पर सब कुछ अर्पण है, आपने देखा है सिंपल। इनके पूजन में वैसे जो नियम है, पीला वस्त्र पहन के बैठने का नियम है। पीला वस्त्र पहन करके इनका पूजन करना चाहिए। इनका पूजन करते वक्त जल का छींटा लगा करके पुष्प हाथ में लेकर के श्रद्धा से प्रणाम करें और प्रणाम करने के बाद देवी को जल का छींटा, वस्त्र, मिष्ठान। अच्छा, ब्रह्मचारिणी देवी के पूजन में नारियल से बना हुआ मिष्ठान चढ़ाने का नियम है, या पंचमेवा से बना हुआ कोई खीर इत्यादि देवी को अर्पण करें तो बड़ा सुंदर फल प्राप्त होता है। उसके साथ जो इनको फ्रूट भी अर्पण करने का नियम है, यदि पीला फल श्रद्धा से अर्पण किया जाए, पीला पुष्प अर्पण किया जाए तो देवी बहुत प्रसन्न होती हैं। अच्छा, इनको प्रसन्न करने का सबसे बेहतरीन तरीका क्या है? और यदि कोई कामना है, बड़ा सुंदर उपाय बता रहा हूं, ये बड़ा लाभप्रद होगा आपके लिए। यदि कोई व्यक्ति के जीवन में स्थिरता, बार-बार परिवर्तन आता रहता है, कुछ भी ठीक तरीके से नहीं चलता है, कोई आपकी रिस्पेक्ट नहीं करता है, या घर के अंदर अनावश्यक रूप से तनाव रहता है, तो बेल के पत्र लाए जाएं। इन्होंने भगवान शिव की पूजा बेल के पत्र के माध्यम से किया है विशेष रूप से, और कहा जाता है कि साग खाए सत बरस गवाए, तो बेल की पत्ती का आहार किया है देवी जी ने। बेल के पत्र को लेकर के आया जाए, 5 या 7 बेल के पत्र पर पीले चंदन से ओम नमः शिवाय अंकित किया जाए और वो उठा करके देवी जी के श्री चरणों में अर्पण किया जाए, और फिर उस बेल के पत्ते को पीले कपड़े में बांध करके और अपने घर के पूजा स्थान पर अगले नवरात्र तक रखा जाए, तो उस घर के अंदर जो स्पेशली गृह कलेश होता है वो दूर हो जाता है। तो पूजन के नियम की बात करें तो कोई बहुत विस्तार से पूजन का नियम नहीं है, सिंपल तरीके से। भाई पूजा क्या है? पूजा कोई बहुत बड़ा चीज नहीं है। जिस प्रकार पहले आप लोग देखते थे ग्रामीण क्षेत्रों के अंतर्गत, जब कोई आप घर में श्रद्धा से किसी को निमंत्रण दे करके आते थे कि आइए हमारे घर आप भोजन पे आइए, हमारे घर आप चाय पे आइए, आज भी श्रद्धा से लोग निमंत्रण दे करके आते हैं।
जी। बिल्कुल।
पहले क्या नियम था, जब कोई घर पे आता तो उसके चरण धुलाए जाते थे, तो उसी प्रकार हम देवी का आवाहन करते हैं, फिर जल का छींटा लगाते हैं, फिर वस्त्र इत्यादि प्रदान करते हैं, फिर मिष्ठान उनको चढ़ाते हैं, फिर उनको फ्रूट चढ़ाते हैं, फिर पान का पत्ता इत्यादि देते हैं और दक्षिणा इत्यादि चढ़ा करके हम प्रणाम करते हैं।
हम्म। हम्म।
यही विधि देवी जी के पूजन में होनी चाहिए।
उसके बाद आपकी जो भी मनोकामना है श्रद्धा से उस मनोकामना के लिए प्रार्थना कर लें, देवी आपकी मनोकामना को पूर्ण करती हैं।
हम्म, बिल्कुल महाराज जी, जिस तरह से आपने विधि बताई है कि किस तरह से माता ब्रह्मचारिणी की पूजा करनी है, आ, उपा यहाँ पर व्रत किस तरह से रखना है, ये भी आप बताएँ।
जी देखिए, सबसे पहले कुछ लोग नवरात्रि में पहले दिन से नौ दिन तक का व्रत रखते हैं।
हम्म।
कुछ लोग ऐसा है कि जो दूसरा नवरात्र रखते हैं और अष्टमी रखते हैं, कुछ लोग पहला दूसरा रखते हैं।
हम्म। हम्म।
तो यदि आपने पूरा नवरात्र रखा है तब तो आप जो व्रत है उसका श्रद्धा से पालन करते चले जाएं, लेकिन यदि आपने दूसरे नवरात्र को रखा है तो प्रातः नहा करके देवी जी के साथ भगवान शिव का पूजन करने की परंपरा है।
हम्म।
देवी जी की आराधना करें और उसके साथ भगवान शिव का पहले देवी जी का पूजन करने से ओम नमः शिवाय मंत्र का जरूर पांच मिनट जप करना चाहिए और उसके साथ फिर देवी का या देवी सर्वभूतेषु मां ब्रह्मचारिणी रूपेण संस्थिता, या देवी सर्वभूतेषु मां ब्रह्मचारिणी रूपेण संस्थिता नमस्तस्यै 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 नमो नमः। इस मंत्र का श्रद्धापूर्वक जो है एक सौ आठ बार श्रद्धा से जप करना चाहिए। व्रत के दिन विशेष रूप से यह ध्यान रखना चाहिए कि व्रत सुबह जब प्रारंभ करें तो गंगा जल का पान जरूर करें। देवी के भोग में जो कि मैंने आपको पदार्थ बताए हैं, स्पेशली अगर पंचमेवा की खीर इत्यादि बना सकते हैं तो देवी जी को सुबह बना करके अर्पण करें। उनकी विग्रह इत्यादि, चित्र इत्यादि है, उसका श्रद्धा से पूजन करें। पूजन करने के बाद सायंकाल तक व्रत रखें। सायंकाल में दोबारा एक बार देवी को प्रणाम करके उनकी आराधना करके और उसके साथ जो पंचामृत का, जो पंचमेवा की आपने खीर इत्यादि बनाई है उसका जो भोग लगाया है उससे दोबारा फलाहार प्रारंभ करें। जनरली कुछ लोग सायंकाल में भोजन वगैरह कर लेते हैं, तो कभी भी एक समय भोजन का कोई विधान किसी शास्त्र में नहीं है। सिर्फ रविवार के व्रत को छोड़ करके बाकी किसी भी व्रत में सायंकाल को भोजन करने का नियम नहीं है, तो भोजन नहीं करना चाहिए, फलाहार इत्यादि ग्रहण करना चाहिए। एक बात और बता दूं कि नवरात्रि में आप फलाहार ग्रहण करें या नमक कई लोग नहीं लेते हैं, बट ऐसा भी कोई नियम नहीं है। आपको जो व्रत का नियम है, व्रत का नमक है, उसका निश्चित रूप से सेवन करना चाहिए। व्रत के नमक का सेवन करके और श्रद्धा से देवी जी का पूजन करके। एक और चीज, माता ब्रह्मचारिणी का पूजन ब्रह्म मुहूर्त में बहुत फायदेमंद होता है। सूर्य उदय से पहले यदि ब्रह्मचारिणी का पूजन किया जाए तो वो बहुत लाभप्रद देने वाला होता है। या संध्या काल में जब संध्या बेला जो होती, गोधूली बेला कहा जाता है, सूर्यास्त हो रहा हो और सायंकाल का प्रारंभ हो रहा हो, उस टाइम पर यदि देवी जी का श्रद्धा से पूजन किया जाए तो बहुत लाभ की प्राप्ति होती है। तो इस प्रकार श्रद्धा से जी
बिल्कुल महाराज जी, जिस तरह से आप यहाँ पर पूजा पाठ की विधि आप बता रहे हैं, बड़ा पावन पर्व है नवरात्रों में। यहाँ पर महाराज जी ये भी मेरा एक प्रश्न है, जिस तरह से यहाँ पर अगर देखा जाए तो कन्याओं को लेकर जैसे हम चाहते हैं कि कई कन्याएं होती हैं जिनका विवाह नहीं हो पाता, ब्रह्मचारिणी की पूजा करने से उन्हें लाभ मिलता है?
निश्चित रूप से लाभ मिलता है, क्योंकि ब्रह्मचारिणी वो स्वरूप है जिन्होंने भगवान शिव को प्राप्त करने के लिए विशेष रूप से पराशक्ति ने भगवान शिव को प्राप्त करने के लिए जो आराधना की, वही देवी का जो दूसरा स्वरूप है ब्रह्मचारिणी का स्वरूप है। तो स्पेशली अगर हम बात करें प्रेम विवाह को लेकर के, तो जो प्रेम विवाह करना चाहते हैं, किसी के मदर फादर नहीं मान रहे हैं या जिनसे आप प्रेम विवाह करना चाहती हैं वो नहीं मान रहे हैं, ऐसी परिस्थिति के अंतर्गत यदि माता ब्रह्मचारिणी की आराधना की जाए तो निश्चित रूप से प्रेम विवाह होने का संयोग बनता है। अच्छा, किस प्रकार इनकी आराधना की जाए? बेल का पत्र यहां पर भी विशेष उपयोगी होगा। सात बेल के पत्र लिए जाएं, सफेद चंदन से सातों बेल के पत्र में जो है ओम नमः शिवाय अंकित किया जाए और ये सातों बेल के पत्र लेकर के माता पार्वती को अर्पण कर दिया जाए। आप देखिएगा चमत्कारिक फल आपको प्राप्त होगा। बहुत जल्द जिनसे आप प्रेम करती हैं या करते हैं उनका आपके प्रति जो झुकाव है वो बढ़ेगा। और यदि परिवार प्रेम विवाह को लेकर के नहीं मान रहा है तो परिवार में परिवर्तन आएगा और परिवार प्रेम विवाह के लिए तैयार होगा। ये बड़ा सुंदर उपाय है। साथ में मंत्र का उच्चारण जरूर करना होता है। या देवी सर्वभूतेषु मां ब्रह्मचारिणी रूपेण संस्था नमस्तस्यै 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 नमो नमः। इस प्रकार मंत्र का उच्चारण करते हुए यदि पूजन करें तो आपको बहुत ही सुंदर रिजल्ट प्राप्त होता है। जी
बिल्कुल महाराज जी, समय की कमी होती है हमारे पास, लेकिन फिर भी हम पूरा प्रयास करते हैं कि हम दर्शकों को बता सकें कि किस तरह से पूजा पाठ करनी है। एक आखिरी प्रश्न है मेरा आपसे, सही मुहूर्त क्या है ब्रह्मचारिणी माता की पूजा करने का?
मैंने कहा कि प्रातः सूर्य उदय से पहले सबसे सुंदर तरीका होता है पूजा करने का।
हम्म। हम्म।
अगर प्रातः सूर्य उदय से पहले किया जाए, साढ़े चार बजे ब्रह्म मुहूर्त प्रारंभ होता है और जो भी आपके क्षेत्र का जहां लोग रहते हैं सूर्य उदय की जनरली जानकारी होती है, तो सूर्य उदय से पहले पूजन किया जाए तो बहुत बेहतरीन है।
हम्म।
या एक घंटे के अंदर सूर्य उदय से एक घंटे का जो समय है उसके मध्य में पूजन कर लिया जाए, सबसे सुंदर तरीका है। या फिर सायंकाल में गोधूली बेला कही जाती है, जब गौएं चर करके अपने क्षेत्र अपने घर पे आती थी तो उसको गोधूली बेला कही जाती है। सूर्य अस्त और रात्रि के प्रारंभ को गोधूली बेला कही जाती है।
हम्म।
इस समय पर देवी की आराधना करना, देवी का पूजन करना बहुत लाभप्रद होता है। जी।
चलिए महाराज जी, तो जिस तरह से माता ब्रह्मचारिणी की हमने चर्चा की, किस तरह से उनकी पूजा पाठ करनी है, किस विधि के साथ करनी है।
जी।
आ, यहाँ पर एक और प्रश्न है मेरा आपसे, जिस तरह से हम पूजा पाठ लगातार माता रानी की करते हैं, नौ स्वरूपों की पूजा की जाती है, यहाँ पर माता रानी को प्रसन्न करने के लिए लोग कई तरह के मिष्ठान चढ़ाते हैं, लेकिन कहते हैं कि जिनका सामर्थ्य नहीं है, जो नहीं कर सकते, उनको क्या करना है?
जी। हम्म हम्म हम्म। देखिए, सबसे पहले एक चीज ध्यान रखिए, आप कुछ अर्पण करने से भगवान प्रसन्न हो जाएं या बहुत देर तक पूजा करने से ही भगवान खुश हो जाएं तो संभव नहीं है।
बिल्कुल।
किसी भी शास्त्र में जिनको भी भगवान प्राप्त हुए हैं, शायद राजा महाराजा को बहुत कम भगवान प्राप्त हुए हैं। अगर बहुत सारे मिष्ठान ही चढ़ाने से भगवान मिलते तो शायद शबरी के यहाँ भगवान राम को जाने की जरूरत नहीं पड़ती, जिन्होंने बेर से भगवान को पसंद किया, या भगवान कृष्ण दुर्योधन का घर छोड़ करके विदुर जी के घर नहीं जाते, जिन्होंने केले के छिलके खिलाए।
बिल्कुल। हम्म।
तो आपके अंदर सबसे पहली जो महत्वपूर्ण चीजें हैं वो मन के अंदर श्रद्धा होनी चाहिए। और अगर श्रद्धया सत्यम आप्यते, ये शास्त्र कहता है कि आपके अंदर यदि श्रद्धा है तो निश्चित रूप से आपकी कामना देवी जी पूर्ण करती हैं। ठीक है, अगर आपके अंदर है सामर्थ्य कि आप खरीद सकते हैं, तो मैंने बताया कि नारियल से बना हुआ कोई भी मिष्ठान माता ब्रह्मचारिणी को बहुत पसंद है, पंचमेवा से बनी हुई चीजें माता ब्रह्मचारिणी को बहुत पसंद है, तो उसको आप प्रदान कर सकते हैं। जी,
बहुत बहुत शुक्रिया महाराज जी आपका, आप जुड़े, दर्शकों से आपने बातचीत की और बताया कि किस तरह से माता ब्रह्मचारिणी की पूजा करनी है।
जय श्री राम,
दर्शकों, आपका मन साफ होना चाहिए, शुद्ध होना चाहिए, तभी आप माता रानी को प्रसन्न कर सकते हैं। आपका सामर्थ्य नहीं है, आप मिष्ठान नहीं चढ़ा सकते हैं, फल इत्यादि से आप पूजा पाठ नहीं कर सकते हैं, लेकिन अगर आप जो भी आपके पास है आप अपने शुद्ध मन से माता रानी को चढ़ाते हैं तो माता रानी आपकी मनोकामना ज़रूर पूर्ण करती है। बहुत बहुत शुक्रिया महाराज जी आपका, आप जुड़े, बातचीत आपने की।
जय श्री राम।
नमस्कार।